वो तस्वीर है कॉंग्रेस के शाषन वाले करनाटका की कुछ दिन पहले वह चोटा दुकानदार उसको सिर्फ इसलिए बुरी तरह से पीटा गया लहू लुहान कर दिया गया क्योंकि वो अपनी दुकान में बैठे बैठे हन्मान चानी सा सुन रहा था कॉंग्रेस के राज में हन्मान चाली सा सुनना भी गुना हो जाता है साथियों आज हन्मान जन्ति पर आप से बात करते हुए मुझे कुछ दुन पहले की एक तस्वीर भी याद आ रही है हो सकता है आप पैसे बहुतों तो के खबर नहीं पहुँची होगी मिडिया का काम था ये बात पहुँचा है लेकि नहीं पहुँचा ही होगी वो तस्वीर है कॉंग्रेस के शाषन वाले करनाटका की कुछ दिन पहले वह एक छोटा दुकानदार उसको सिर्फ इसलिए बुरी तरह से पीटा गया लहु लुहान कर दिया गया क्योंकि वो अपनी दुकान में बैठे बैठे हनमान चालिसा सुन रहा था ये कॉंग्रेस की करनाटका की सरकार का काम देखिये अपनी छोटी जी दुकान में एक गरीब आदमी बक्ती भाव से प्रभू हनमान जी का स्मरन करते हुए हनमान चालिसा सुन रहा था उसको लहु लहान कर दिया गया आप कल्पना कर सकते हैं कॉंग्रेस के राज में हनमान चालिसा सुनना भी गुना हो जाता है कॉंग्रेस के राज में अपनी आस्था का पालन करना भी मुश्किल हो जाता है और राजस्तान तो खोद इसका भुक्त भोगी रहा है अब शिदी शिदी बात है जब उनके पार्टी उनके सारे नेता प्रभु राम का मंदीर बने प्रभु राम का प्रान प्रतिष्णा का आउसर हो मंदीर के लोग जाके रूब रूम में आने के लिए निमंत्रन दे सम्मान पुरवक निमंत्रन दे और पब्लिक ली उस निमंत्रन को ठुकरा दिया जाए तो उनके चेले चपाटे भी हनुमान चालीसा करने वालों को पीटेंगे कि नहीं पीटेंगे भाई कुछ दिन पहले ही राम नौमी बीती है कॉंग्रेस के जाने के बाद पहली बार शांती से शोभा यात्रा निकली है पूरे राजित्तान में वरना पहले और चुनाव की आपाधापी गर्मी होने के बावजूद भी कॉंग्रेस ने तो और हमारी यहां तो सूरज की पहली किरन का स्वागत भी राम राम सा से होता है राम राम सा कोई किसी को मिले तो पहले मुल से निकलता है राम राम सा कॉंग्रेस ने तो राम राम सा कहने वाले राजस्थान में राम नौमी पर प्रतिबंद लगा दिया था और हमारे किरोडिलाल ऐसे हर मुद्दे पर लड़ाई लड़ते थे कॉंग्रेस ने शोबा यात्रा पर पत्थर बाजी करने वालों को सरकारी सवरक्षन दिया था इसी कॉंग्रेस पार्टी ने तिस्टी करन के लिए मालपुरा, करोली, छबड़ा, टॉंक, जोधपुर को दंगों की आग में जौंक दिया था जौंक दिया था और नहीं जौंक दिया था कैसे लोगों को माप करोगे कैसे लिए